दिल्ली की साखेत कोट में सरेंडर करने से पहले निर्दली वाहुबली विथायक अनंत सिंग का तीसरा वीडियो सामने आया इस वीडियो में अनंत सिंग ने कहा कि वो अदालत में आत्मस्तमर्पन करेंगे अनंत सिंग ने कहा कि पुलिस पर उन्हें कोई भरोसा नहीं है वहीं उन्होंने पटना पुलिस के ऊपर गंभीर आरोप लगाए उन्होंने सांसद ललन सिंग, मंत्री नीरच कुमार और अपर पुलिस अधीकशक लीपी सिंग पर साजश रचने के आरोप लगाए हम पुलिस को सलेंडर नहीं करेंगे, हम जाके कोट में सलेंडर करेंगे, हम को नियाले पर भरोसा है, सलेंडर हम पुलिस में नहीं होंगे काहे कि मिट्रींग हुआ अंधु जान गए किंटम पीशी में मिट्रींग किया इसमें ललांसिंग थे निल्लयंसिंग अर्zne किमा चे सचलिखन कर समां का मुए गया यूश्यकं स्कलु सब्सक्टम्. पर बीकषि सबुदक हैं कि działुख पर च, भृृक जिए कि हम जब भी कोर्ट ले जाएं तो दे में दे के, हम वो कोर्ट पर भड़ा सा है, हम जब हाली होगे तो कोर्ट में होगे, हम पुलिस उसा में नहीं होगे आपको बता दे कि अनंत सिंग के घर से एके संतालिस और हैंड ग्रेनेड बरामद हुआ था अनंत सिंग को गिरफतार करने के लिए बिहार पुलिस उनके घर दबिश देने गई थी लेकिन अनंत सिंग पुलिस की पहुचने से पहले ही फरार हो गए थे जिसके बाद अब अनंत सिंग ने दिल्ली की साकेत कोट में सरेंडर कर दिया जानकारी के अनुसार अनंत सिंग को नियाएक प्रक्रिया पूरी होने के बाद दिल्ली से हवाई जहाज से पटना ले जाया जाएगा और विधाय को लाने के लिए बिहार से पुलिस की टीम भेजी जा रही है पंजब के सी टीवी के लिए पटना से संजीव कुमार की रिपोर्ट